वेलकम फ्रेंज आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी गेहों के आटे का बहुत ही ज्यादा स्वादिश्ट नास्ता की रेसिपी ये नास्ता बनाना बहुत ही आसान है बहुत ही कम टाइम में बहुत ही कम इंडिक्रियंस में बनके दयार हो जाती है यकीन मानिए इस त ताजी फ्रेस मेत्ही के पत्ते ले लिए इसे अच्छे से चून के साख पानी से धो लिए यह बहुत ज्यादा ताजी है इसकी दंठल रहे ज्यादा मोती नहीं है एकदम से सॉफ्ट वाली है अब सारा मेथी को एकदम से बारिक काट लेंगे सारा मेथी को काट लिए अब बड़ा बर्तन लेंगे रिसमें डालेंगे एक कप गेमू का आटा आधी छोटी कप सूजी आधी छोटी कप बेशन स्वाध अनुसर नमक 1 तीजाओ हल्दी पाउडर, 1 तीजाओ ग्लकी पाउडर, 1 तीजाओ साबुद चीरा, 2 टेबल स्पून बारिक चॉप किया है हरे मी, 1 टेबल स्पून ओइल, 2 टेबल सपून लेसन अधरक का पेस्ट और इसके साथ ही मेती के पत्ते हैं सारा चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे, सारा चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिए, अब हलकाल का पानी डालके टाइट डो लगाके तयार कर लेंगे, एक बार में ज्यादा पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालके एक टाइट डो लगाएंगे, इस तरह का ये देखिये आटा का ये नास्ता एक बार बने गए तो बड़े हो या बच्चे सरी मांग मांग के खाएंगे। ये देखिये आटा को एकदम से टाइट गुथ लिएं, कवर करके 10 मिमेट के लिए रेष्ट के लिए छोड़ देंगे फिर नास्ता बनाएंगे। दस्ट नट हो गई, आटा अच्छे से सैट हो गई यह देखिए और जो इसमें सूजी डाले थे सूजी भी बहुत अच्छे से फूल गई अब हांतों में थोड़ी से तेल लगाएंगे इस तरह से दोना हांतों में लगा लेंगे परांटा का छोटा छोटा लूई तोड़ेंगे और इस तरह से रोल करेंगे ना जादा मोटी ना जादा पतली मेडियम सेज का रोल बना के तयार कर लेंगे इसी तरह से सारे आंटा का रोल बना लेंगे सारे रोल बना के तयार कर लिए विसे श्टीम करेंगे इस्टिम करने के लिए पानी पहले से गर्म कर लिए इसके उपर से रखेंगे एक इस्टिल का छन्नी छन्नी को तेल से ग्रीस कर लिए अब इसके उपर से रखेंगे ये रोल सारा रोल को रखती है कवर करके 10-15 मिट कर इस्टिम करेंगे 10-12 मिनिट हो गई एक बार चेक कर लेते हैं यह देखिए बहुत अच्छे से इस्टीम हो गई इसे थोड़ा पलट लेते हैं इस तरह से पलट के भी 2-3 मिनिट दर इस्टीम कर लेते हैं ताकि अंदर से एक दम से अच्छे से इस्टीम हो जाए फिर से 2-3 मिनिट के लिए कवर कर देंगे 2-3 मिनिट होगे कवर हटा लेते हैं यह बहुत अच्छे से स्टीम होगी यह देखिए एक चेक करके दिखाते हैं यह देखिए यह बिल्कुल साप निकल जा रही है अब गैस को बंद कर देंगे और 5-10 मिनिट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे 10 मिनिट होगे सारे रोल अच्छे से ठंडी होगे विसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे इस तरह से अब मोटी पतली आप अपनी हिसाब से काट सकते हैं इसी तरह से सारे रोल काट के तयार कर लेंगे सारे रोल को छटे-छटे टुकड़ों में काट लें इस तरह से अब इसे फ्राइ करेंगे फ्राइ करने के लिए कड़ाई को गर्म कर लें इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून मस्टर्ड ओयल हम कम ओयल में नास्ता बना के तैयार करेंगे तेल गर्म हो जाने पर डालेंगे हाफ टीज़्फून जीरा हाफ टीज़्पून सर्सूँ 8-10 कड़ी पत्ता एक बारेक चप किये हुए प्याज प्याज को अंका भूनेंगे प्याज अंका भूनेंगे अब इसमें डालेंगे हाप टीश्पून हल्दी पॉडर, हल्दी को अनिका भूलेंगे, अब इसमें डालेंगे आटा वाला 0 narsta, अच्छे से मिक्स करेंगे, पर कुछ से के लिए नुटू के बिए करेंगे, इसके सापिपे ढालेंगे से दमाट, बढलते समयः द्यान में जब हम आटा गूत रहें तब भी नमक डालेते हैं, अच्छे से चलाते हैं कोई सेकंड फ्राइ करेंगे, बहुत ही कम वैल में यह नास्ता बन जाती है, यह खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिश्ट लगती है, और यह आटे से बनिया यह बहुत ही ज़्यादा है, लग लगाता चलाते हैं भूनेंगे, लगाता चलाते हैं कोई सेकंड होगी, आटा और मेथी का यह नास्ता मेरे अच्छे से फ्राइ हो गई है, अब गैस को बंद कर देंगे, और इसके उपर चडालेंगे थोड़ी से बारी कटी हुई हरी धनिया, आटा का इर्दम से हेल्दी स अब करने के लिए बहुत ही स्वाधिश्ट गेहों के आटे का नास्ता मैंने बना के तयार कर लिये, इसे आप गर्म गरम टेमेटे सॉस या हरी चटनी किसी के साथ भी खा सकते, यह सभी के साथ खाने में बहुत ही ज्यादा स्वाधिश्ट लगती है, वीडियो फसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, ऐसे ही आसान रेसिपी देखने के लिए अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस के मना भुलें, इसे मेरे आसान रेसिपी के वीडियो की आपको मिलेंगे सबसे बहले थैंक यू